मनुष्य का स्वभाव सदैव ही जिज्ञासु प्रवृत्ति का रहा है। मनुष्य में हमेशा अपने आसपास घट रही घटनाओं को देखकर उसके अंदर कुछ प्रश्नों के उत्तर ढूँढने की उत्सुकता रहती है। जैसे कोई भी चीज़ ऊपर फेंकने या छोड़ने के बाद ज़मीन पर नीचे क्यों आ जाती है? प्रेशर कुकर में अन्य बर्तनों की अपेक्षा खाना जल्दी कैसे बन जाता है? दूध से दही कैसे बनता है? फ्रिज में रखा सामान आखिर ठंडा कैसे रहता है और कैसे पक्षी आकाश में उड़ते रहते हैं? आपके मन में भी कभी ना कभी ऐसे प्रश्न आए होंगे। ये प्रश्न हमारे मस्तिष्क में आते कैसे हैं? इसका कारण है हमारी ज्ञानेंद्रियाँ। मानव शरीर में कुल पाँच ज्ञानेंद्रियाँ होती हैं। आँख, कान, नाक, जीभ और त्वचा। आँखों के द्वारा हम देखते हैं, कान द्वारा सुनते हैं, नाक द्वारा सूंघते हैं, जिह्वा से हमें स्वाद का पता चलता है तथा त्वचा द्वारा हम स्पर्श करते हैं। तो देखने, सुनने, सूंघने, स्वाद लेने या स्पर्श करने के कारण ही हमारे अंदर हर चीज़ को समझने या जानने की उत्सुकता उत्पन्न होती रहती है और उत्सुकता के कारण ही हमारे मन में तरह-तरह के सवाल उठते हैं। विज्ञान इन्हीं सवालों के उत्तर देने की कोशिश करता है। कैसे? ये जानने के लिए हमें यह समझना होगा कि वैज्ञानिक किस तरह कार्य करते थे। वे जिस समस्या का हल खोजना चाहते हैं, सबसे पहले उसका सूक्ष्म अवलोकन करते हैं, उससे संबंधित सभी जानकारियाँ एकत्रित करते हैं। एकत्रित जानकारियों के द्वारा वे अपने उत्तर के बारे में कल्पना करते हैं। इस तरह किसी भी सिद्धांत की रचना की जाती है। सिद्धांत की रचना ही सवाल का सबसे अच्छा समाधान होती है। सिद्धांत की पुष्टि के लिए बार-बार प्रयोग करना पड़ता है ताकि यह विश्वास होने लगे कि समस्या का सबसे अच्छा समाधान यही है। जैसे उदाहरण के लिए अगर आपको ये जानना है कि वस्तुएँ हमेशा ज़मीन पर ही क्यों गिरती हैं, यह जानने के लिए आपको कई तरह की वस्तुओं के साथ विभिन्न स्थानों पर कुछ प्रयोग करने होंगे। अगर आप ऐसा करें तो पाएँगे कि हर तरह की वस्तु, चाहे वो फूल हो, पत्थर हो, सिक्के, कपड़े आदि, चाहे जो वस्तु हो, वो गिराए जाने पर वापस ज़मीन पर ही गिरते हैं। इसे देखकर महान वैज्ञानिक सर आइजक न्यूटन ने यह निष्कर्ष निकाला कि पृथ्वी हर वस्तु को गुरुत्वाकर्षण के कारण अपनी तरफ खींचती है, जिसकी वजह से प्रत्येक वस्तु पृथ्वी पर गिर जाती है।
इसी तरह वैज्ञानिक किसी भी समस्या का समाधान प्राप्त करने के लिए वैज्ञानिक विधि के विभिन्न चरणों के द्वारा निष्कर्ष निकालते हैं। इन चरणों में जिज्ञासा, परिकल्पना, परीक्षण, निरीक्षण, अभिलेखन, पुनर्विचार, निष्कर्ष निकालना तथा नए प्रयोग करना शामिल है। विज्ञान की सहायता से मनुष्य आज के समय में नई नई ऊंचाइयों को छू रहा है। विज्ञान ने मानव समाज का चहुमुखी विकास किया है। कृषि के क्षेत्र में जहाँ किसानों को पहले अपने हाथों द्वारा ही खेतों की जुताई, बुआई, कटाई ये सब काम करने पड़ते थे, वहीं अब इसका स्थान बड़ी बड़ी मशीनों ने ले लिया है। ट्रैक्टर द्वारा जुताई तथा हार्वेस्टर द्वारा फ़सलों की कटाई कम समय में आसानी से हो जाती है। जहाँ पहले हमारे घर की रसोइयों में खाना पकाने के लिए मिट्टी के चूल्हों का उपयोग होता था, वहीं अब धुआँ रहित गैस चूल्हों ने खाना पकाना आसान बना दिया है। मनोरंजन के क्षेत्र में भी विज्ञान का बहुत ज़्यादा महत्व है। टीवी, रेडियो आदि द्वारा हम घर पर बैठे बैठे ही विदेशों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। संचार के क्षेत्र में भी मोबाइल, कंप्यूटर आदि के द्वारा हम दूर बैठे किसी व्यक्ति से अपने घर पर आसानी से बात कर सकते हैं। जहाँ पहले लोगों को सैकड़ों मील लंबी यात्राएँ पैदल चल कर ही महीनों तक तय करनी पड़ती थी, अब प्लेन, कार, बस, जहाज़ आदि के द्वारा यही यात्रा कुछ ही घंटों में तय की जा सकती है। चिकित्सा के क्षेत्र में भी एक्सरे मशीन या एमआरआई मशीन का उपयोग करके रोगों का पता लगाकर उपचार करना काफ़ी आसान हो गया है। राकेट आदि की सहायता से मनुष्य न केवल पृथ्वी बल्कि पृथ्वी के बाहर की दुनिया को भी समझने में सफल हो सका है। जहाँ एक ओर विज्ञान मानव समाज के लिए एक वरदान सिद्ध हुआ है, वहीं दूसरी ओर इसके कुछ दुरुपयोग भी देखने को मिलते हैं। बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों आदि से निकलने वाले धुओं से वायु प्रदूषण हो रहा है। कार, बस आदि के हॉर्न एवं लाउडस्पीकर से निकलने वाली ध्वनियों से ध्वनि प्रदूषण फैल रहा है, जो मानव के लिए अत्यंत खतरनाक है। अधिक प्रदूषण के कारण ओजोन परत का क्षरण भी हो रहा है, जिसके कारण सूर्य की पराबैंगनी किरणें हमें नुकसान पहुँचा सकती हैं। हिरोशिमा और नागासाकी में हुए परमाणु हमले विज्ञान के दुरुपयोग का सबसे बड़ा उदाहरण है, जिसमें लाखों लोगों की जान चली गई और करोड़ों प्रभावित हुए।
विज्ञान के क्षेत्र में सर आइजैक न्यूटन का विशेष योगदान है, जिन्होंने गुरुत्वाकर्षण की खोज की। मैडम क्यूरी ने रेडियम और पोलोनियम जैसे रेडियो एक्टिव तत्वों की खोज की। चार्ल्स बैबेज के कंप्यूटर का उपयोग किस क्षेत्र में नहीं किया जाता? गैलीलियो गैलीली ने दूरबीन तथा अलेक्जेंडर ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार कर विज्ञान के क्षेत्र में एक विशेष योगदान दिया है। न सिर्फ विदेशी वैज्ञानिकों ने बल्कि भारतीय वैज्ञानिकों ने भी विज्ञान के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण योगदान दिया है। डॉक्टर जगदीश चंद्र बोस ने हमें पौधों की संवेदनशीलता के बारे में बतलाया। सर सी वी रमन ने प्रकाश के प्रकीर्णन को समझाया। एस रामानुजन ने संख्या का सिद्धांत बताया और विक्रम साराभाई ने अंतरिक्ष अनुसंधान में अपना विशेष योगदान दिया। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को कौन नहीं जानता, जिन्होंने अपना सारा जीवन प्रक्षेपण शास्त्र में तथा मिसाइल प्रक्षेपण को आसान बनाने में लगा। इन्हीं सबके प्रयासों का यह परिणाम है कि भारत विश्व में उभर कर सामने आया है और भारत के पास अपना एक अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान भी स्थापित हो सका है, जिसे Isro कहते हैं। Isro का full form Indian Space Research Organisation है, जिसे हिंदी में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान। इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को हुई थी। इसका मुख्यालय बंगलुरु में है। आज की क्लास में बस इतना ही। अगला टॉपिक अगली क्लास में।